ओ नो!
क्या हुआ?
मेरे memory card से सारे फ़ोटो डिलीट हो गए। अब मैं इसे कैसे रिकवर करूँ?
Don't worry, recoverit software use करना।
क्या इसकी मदद से मेरे सारे फ़ोटो रिकवर हो जाएँगे?
जी हाँ दोस्तों, अगर आपके memory card में से कुछ फोटोज़ एक्सीडेंटली डिलीट हो गए या फिर हार्ड डिस्क या Pendrive से कुछ फाइल्स एक्सीडेंटली डिलीट हो गई जो कि आपको वापस चाहिए, तो आप recoverit नाम के सॉफ्टवेयर से फिर से रिस्टोर कर सकते हैं। कैसे करना है ये जानने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए। चलिए, मैं सतीश कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो चलिए, जैसे कि इंट्रो पार्ट में मैंने आपसे कहा कि हम डिलीटेड फाइल को, मतलब परमानेंटली डिलीटेड फाइल को रिकवरी कर सकते हैं। वो memory card से हो सकता है, वो Pendrive से हो सकता है, वो हार्ड डिस्क से हो सकता है। करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दी है, वहाँ पे क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। यहाँ से ट्राई इट फॉर फ्री पे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड और इंस्टॉल करना है, एकदम सिंपल स्टेप है, रन करना है और उसके बाद आपके सामने डेस्कटॉप पे इस तरह का आइकॉन आ जाएगा, wondershare recoverit। जैसे ऑलरेडी मैंने डाउनलोड और इंस्टॉल करके रखा है, तो मैं इसे अभी रन करूँगा। जब आप इसे रन करोगे, रन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो आएगी जिसमें वो आपको पूछेगा कि भाई लोकेशन सिलेक्ट करो, आप कहाँ से रिकवर करना चाहते हैं। पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि मेरी कौन सी फाइल डिलीटेड है और उसे मैं रिकवर करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं Windows ई प्रेस करता हूँ, यानी कि फाइल एक्सप्लोरर ओपन करता हूँ। दिस पीसी में यहाँ पे मेरे पास है ये memory card लगा हुआ, ये देखिए ये है memory card मेरा एच ड्राइव। तो एच ड्राइव के अंदर मैं जाता हूँ और ये D C I M folder जो है, basically D C I M folder में मेरे पास फोटोज़ थे, तो यहाँ पे ये है उसके अंदर एक फोल्डर और इसमें फ़ोटोज़ थे, लेकिन ये फोल्डर जो है एम्प्टी है और ये फोटोज़ जो है एक्सीडेंटली डिलीट हो गए। लगभग 16 या 17 फोटोज़ थे और वो सारे के सारे यहाँ से एक्सीडेंटली डिलीट हो गए दोस्तों। तो ये 16-17 फोटोज़ मुझे रिकवर करने हैं, जो भी फोटोज़ है, तो इसलिए मैं इस लोकेशन पर रिकवर करूँगा, राइट। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, जो wondershare recoverit है उसे ओपन करूँगा और यहाँ पे वो पूछ रहा है कि भाई आपको पूरा कार्ड स्कैन करना है, तो यहाँ पे क्लिक करो। ये देखिए पूरा का पूरा कार्ड स्कैन करना है तो यहाँ पे क्लिक करो, जो आपका memory card है ये यहाँ से स्कैन कर सकते हैं, या फिर आप C drive, D drive, E drive, F drive, जो भी ड्राइव में आपके पास डेटा, ये सब हार्ड डिस्क का डेटा है, तो यहाँ से भी आप रिकवर कर सकते हैं अगर आपके इस ड्राइव में से डेटा डिलीट हो चुका है तो। यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस भी दिए उन्होंने। सिस्टम क्रैश, अगर आपका सिस्टम क्रैश हो चुका है तो कौन से मेथड से आप स्कैन करना चाहते हैं, यहाँ पे दिया कौन से मेथड से स्क्रैच हुआ है वो आप सिलेक्ट करके उसे स्कैन कर सकते हैं। आगे एडवांस वीडियो रिकवरी भी ऑप्शन दिया है, वीडियो को भी आप रिकवर कर सकते हैं एडवांस मेथड से, राइट। वीडियो डिलीट हो चुके हैं तो। और करप्टेड वीडियो रिकवरी, राइट। तो वीडियो अगर करप्टेड है तो ये देखिए damage cause by accidental operation, कुछ काम करते समय वीडियो के ऊपर वो डैमेज हो चुका है तो उसे भी रिकवर किया जा सकता है, और ऐसे अलग अलग ऑप्शंस दिए। फिलहाल तो हम जा रहे हैं इस वाले ऑप्शन में, right, hard drives and location. इसमें आपको सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करना होगा दोस्तों। सबसे पहले करना क्या है, सिलेक्ट फोल्डर। आपको फोल्डर यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा जिसके अंदर से डेटा रिकवर करना है, राइट। यहाँ पे देखिए आपके पास सारे लोकेशन आ चुके हैं। हम जाना चाहते हैं एच ड्राइव में, ये रहा हमारा एच ड्राइव, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक्सपांड करेंगे, पहले इसे एक्सपांड करने के बाद डी सी I am folder को एक्सपांड करेंगे और उसके अंदर ये फोल्डर सेलेक्ट करेंगे। ये फोल्डर है हमारा जो मैंने आपको दिखाया, उसमें कुछ भी फाइल्स नहीं है। देखते हैं, यहाँ पे मैं ओके करता हूँ। ओके करते ही ये स्कैन स्टार्ट हो चुका है, फटाफट हो जाएगा, इसे थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे बता भी रहा है fifty percentage scan, files found seventeen और टोटल एटी नाइन एम बी की फाइल्स है मेरी टोटल, और चल रहा है स्कैनिंग। चलने दो, थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ मैं इसे अभी। तो ये देखिए स्कैनिंग कंप्लीट हो चुका है। चलिए देखते हैं अब क्या मैसेज आ चुका है। Scan completed, 17 files have been found. कितनी फाइल्स मिली है? 17 फाइल। नोट, एक नोट भी है, please recover as soon as possible to prevent the files from being overwritten. उन्होंने कहा है कि भाई 17 फाइल्स हमें मिली है, ये जल्दी से जल्दी आप रिकवर कर लो, नहीं तो फिर से आप इसमें कुछ और रिटर्न करते हो, इस memory card में मैं कुछ और फोटोज़ रखता हूँ तो ये उस लोकेशन को इरेज कर देगा और ये फाइल्स आपको फिर से नहीं मिलने के चांसेस होंगे, राइट। तो इसीलिए जल्दी से जल्दी इसे रिकवर करो। मैं यहाँ पे ओके करूँगा। ओके करने के बाद मैं क्या करूँगा, मेरे पास कौन से फोल्डर में था, यहाँ पे मैं डी सी एम फोल्डर जो है ना इसमें जाऊँगा। ये देखिए डी सी एम फोल्डर को मैं यहाँ पे एक्सपांड करूँगा, इसके अंदर इस फोल्डर को मैं सिलेक्ट करूँगा। ये देखिए यहाँ पे 17 फाइल्स हो चुकी है रिकवर। अब इसमें से मुझे कौन कौन सी फाइल चाहिए मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ नंबर वाइज, या फिर मुझे पूरी फाइल चाहिए तो ऊपर क्लिक करो, यहाँ पे ऊपर एक बार क्लिक कर दो, पूरी फाइल सिलेक्ट हो जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे राइट साइड में, राइट कॉर्नर में आपको रिकवर बटन दिखाई दे रहा है और हर एक फाइल की साइज़ भी यहाँ पे बता रहा है, कभी डेट मॉडिफाई किया है और कौन से लोकेशन पे वो फाइल पड़ी है वो भी दिखा रहा है। तो फिलहाल रिकवर बटन पे क्लिक करते हैं। फिर वो पूछ रहा है कि आपको रिकवर कहाँ पे करना है, तो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ सपोज यहाँ पे एक लर्न मोड ड्राइव है ना, एक ड्राइव मैं ले रहा हूँ। इस ड्राइव के अंदर एक फोल्डर मैं बना रहा हूँ, न्यू फोल्डर यहाँ पे क्रिएट करने के लिए नया फोल्डर मैं बना देता हूँ और यहाँ पे मैं बना देता हूँ I M P pictures, I M P photos, ऐसे कुछ मैं बना देता हूँ। ओके राइट, यहाँ पे मैंने एक फोल्डर बना दिया। आप यहाँ पे फोल्डर तैयार कर सकते हैं ऐसा, जो भी ड्राइव में आपको रिकवर करना है वो सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद फोल्डर क्रिएट कीजिए, उसके बाद रिकवर बटन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे रिकवरिंग फाइल्स करके एक पॉपअप आ रहा है, ये फाइल्स रिकवरी कर रहा है, देखिए राइट, और ये सक्सेसफुली रिकवर हो चुकी है। ये फोल्डर भी ओपन हो जाता है तुरंत। ये देखिए फोल्डर ओपन हो चुका है, वही जहाँ पे हमने रिकवर किया है। तो हम इसे देखते हैं कि भाई ये सारे फोटोज़ आए कि नहीं आए, क्या बात है। यहाँ पे देखिए सारे के सारे फोटोज़ यहाँ पे रिकवर हो चुके हैं, क्या बात है। तो पहले हमने देखा था ये फोटोज़ हमें नहीं मिल रहे थे, लेकिन अभी ये रिकवर होके आ चुके हैं और इन सारे फोटोज़ को मैं ओपन करके यहाँ पे देख सकता हूँ ये प्रॉपर है कि नहीं है। ओके, सो इस तरह से हम फाइल को रिकवरी कर सकते हैं। मैंने फोटोज़ रिकवरी करके दिखाया, आप इंपॉर्टेंट फाइल, वर्ड, एक्सेल, कोई भी फाइल्स आपकी है वो आप रिकवर कर सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिए कि आपने उस फाइल के जगह कोई दूसरी फाइल नहीं रखी है, मतलब आपने Pendrive से कुछ डिलीट हो गया आपका एक्सीडेंटली या डिलीट कर दिया गलती से, और वो परमानेंटली डिलीट हो गया। अभी आपको तुरंत रिकवर करना है तो आप Pendrive लगाओ, रिकवरी ये वाला सॉफ्टवेयर रन करो और ये रिकवरी करेगा। लेकिन आपने उस Pendrive में कुछ और ओवर राइट किया, उस लोकेशन पे कुछ और स्टोर हो गया, तो फिर रिकवरी होने के चांसेस कम है, ये मैं पहले ही बता देता हूँ और ये सॉफ्टवेयर भी वही कहता है, राइट। सो अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है इस सॉफ्टवेयर की, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो, ट्राई करो। फिलहाल इस वीडियो में इतना है, मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.